हेलो नमस्कार स्वागत्र आप सब्सक्राइब दिन में देगे आप में से बहुत सारे लोग जो है जो हर्याणा असिस्टन प्रोफेशनल का फॉर्म जो है वो फिलप के हुए हैं या उस फॉर्म को भरना चाहरा हैं बहुत सारे बच्चों का डाउड था कुछ कि मैं यूर मे कॉंट होंगे यह और से बात इतना कोश्चन इतना डाउट होने लिए बात नहीं होती है यह हमेशा से नियम राए ठीक हैं तो कुछ लोग जो कॉल कर रहे थे मैं उनकी उत्तर का जवाब इस वीडियो में देता हूं इस वीडियो में हम जो फोकस करेंगे वह हमारा जो में हमें आप सबका जो डाउट है वह है कि इस परिक्षा में मेंस का इग्जाम स्क्रिणिंग के बाद लिखीत परिक्षा जो होगा जो एक्जाम होगा वो डिस्कृप्टीव क्यों टाइब का होगा जैसे UPSC या PCS का मेंस होता है उस टाइब का अब सबसे बड़ा कन्फ्यूजन यह है कि बच्चों की जो डाउट है वह है कि उत्तर लिखन कब से करें मैंने कुछ कुछ नोट की है जो बच्चे मुझसे कॉल पर पूशते हैं मैसेज पूशते हैं कि कब से उत्तर लिखन करें कहां से करें रिसोर्स क्या होंगे नोट कैसे बनाएं कहां का नोट करें और कौन से किताबें पड़ें अंधिवा मैंने आप लोग को किताबों के बारें बता रखा है तो इस वीडियो में हम किताबों के बारें डिसकस नहीं करेंगी हम बारी बार यहां dedicated batch हमारे हाँ चलाया जा रहा है और उसकी जो फीस है ना वो सिर्फ 3099 रूपय से सुरू होती है तो इतने कम फीस में अगर आप उस batch को join करेंगे तो आपको तो पहली बात कहीं सा tension लेने के ज़रूत ही नहीं पड़ेगी योकि उस batch में आपको पढ़ाएंगे test paper देंगे notes देंगे अगर उस batch को आप जोईन करते हैं फिर भी जिन्हों ने उस batch को आपको नहीं बढ़ गई है मैं कल इसके बारे वीडियो बना चुका हूं तो मैं उत्तर लिखन पर आता हूं कि उत्तर लिखन आज से करिए प्रति दिन एक से दो प्रस्णों का उत्तर लिखन करिए कहां से करना है अगर इसकी बात करें तो आपको उत्तर लिखन जो है न इस किताब से करना है यह किताब आप देखीजिए chronicle की किताब आती है हिंदी साइंट UPSC की पेपर होता है इस किताब को आप खूल के देखेंगे इस किताब में टॉपिक वाइज बैरियस यर की कोश्चन्स हैं अब इसमें जो जो आपके टॉपिक्स में हैं जो जो आप यूपी अपने हर्याणा का सलेवस उठाई है जो आपके सलेवस में लगे हुए उसका उत्तर लेखन उसका अभ्यास इसको पढ़िए और इसको पढ़के लिखिए हम लोग इस वाद को बहुत लोड लेते हैं कि लिखना है जीवन पर हमने लिखाई होता है हम पहली कच्छा से ले करके अपने मास्टर्स तक लिखे होते हुँ तो हम कॉम्पटिशन में आके लिखने पड़ा होगा हमैसा से हम उत्तर लिखन लिखते हुए परिक्षा देती हुआ हैं सिर्फ कॉम्पटिशन में आकर करके दो-चार सालों में पांच सालों में हम आपज्चिव देते हैं तो हमें लिखना बढ़ना लंग लगता है हमें हो हाड लगने लगता है जो कि वो सबसे easy काम होता है और सबसे सही काम होता है तो मुझे लगता है कि हर्याणा वालों का यह best वो रहा है कि उन्हों लिखित परिच्छा कराई है तो यह किताब आप लोग देख लिएजिए का जो पेपर होता है उसका हिंदी साइट का ऑपसरल पेपर जो होता है उसको उनके website से डाउनलोड करिए नहीं तो हमारे application पर भी कुछ पेपर उनके दिये गए हैं आप जाके वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं तो हर्याणा का एक पेपर का पैटर्न लग जाएगा कैसे सवाल पूछेंगे यह दो बाते होगे कब से करें मैंने बता दिया कि अभी से स्टार्ट करी एक दू को सिर्क कहां से करें मैंने यह बता दिया दो रिसोर्सेस हैं इसके अलावा स्टेट पीसेस अगर आपको सॉल्ट पेपर मिल हिंदी का तो वह लगाईए यूथ का या किसी प्रकाशन का आपको मिल जाएगा अब सबसे बात आदिक कहां से पढ़ें यानि की सबसे पहले अगर आप हमारे बैच में हैं एचन अध्यन के बैच में हैं हमारा संपूर बैच चलता है उस बैच में हैं तो आपको कहीं सी भ बैच आपको अलग से कुछभी नहीं करना है हम लोग को पढ़ाई जा रही है complete notes मिलेगा फिर जब आपके screening पर इक्षा हो जाएगी न तो आपको उत्तर लेखन का भी अभ्यास कराए जाएगा जो batch में जुड़े हुए फिर भी जो नहीं जुड़े हुए वो क्या करें देखें वो Drishti IS की किताब आती है एक notes आता है I think इस notes को आप देख लेजिए यह द्रिस्टी की notes आती है market मिसकी 4-5 type के हैं आप इसको ले सकते हैं यहां से आपके topics जो जो हैं उस पे आप notes बना सकते हैं आप पड़ सकते हैं ठीक है उसके अलावा क्या करना है आपको अपना syllabus खोलना है और आपको अपने syllabus के according to the point notes बनाते हैं मैं आपको दिखा देता हूं कि जैसे यह यह notes है ठीक है इस नोट्स को मैं आपको दिखा देता हूं एक सब्सक्राइब तो यह notes है इस notes में जैसे राजवासा दिया हुआ है यह राजवासा है लाइक जैसे हिंदी आलोचना समिक्षा जो है उस पर भी कुछ points नोट कर लिए हैं फिर कुछ points है तो इस तरह से आप नोट्स बना सकते हैं और बाद में आप उसको एक्जामें एंसर राइटिंग के थ्रू कर सकते हैं ठीक है इस notes को भी हम लोग अपने ग्रूप में प्रोवाइड करेंगे तो यह चोटी-चोटी सी बाते जो हैं आपको मैंने बता दिया कुछ लेखन कब से करें कहां से करें नोट्स कहां से पड़ें यह कुछ पॉइंट्स थी जो आप लोग को बतानी थी होप कि आपको यह वीडियो अच्छा लगाएगा और और उसके साथ भी शेयर करिए और अगर आप चाहें तो हमारे पैस से जोड़ सकते हैं दिये के नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं हमारा अप्लिकेशन जरूर डाउनलोड करें वहाँ पर आपको पैस नहीं पर डाउनलोड करेंगे तो आपको कुछ ना कुछ फ्री कंटेंट वहाँ पर मिलता रहेगा चलिए बहुत बहुत धन्यवाद